Hello everyone, this is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss next topic. Topic है हमारा peace and conflict with China. Peace शांति और कॉन्फ्लिक्ट विवाद। चाइना के साथ हमारा जो शांति और जो विवाद है उस टॉपिक को डिस्कस है वो करेंगे। आज का ये टॉपिक रहेगा हमारा। देखिए, जो शुरुआती जो दौर था आफ्टर द इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट के बाद इंडिया और जो चाइना के जो रिलेशन थे वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली थे, ठीक है ना, काफ़ी ज़्यादा मित्रतापूर्वक थे एक दूसरे पे। ये लगा लीजिए जो रिलेशन थे वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे। In 1949, in 1949 Chinese revolution, एक चाइना के अंदर एक रिवोल्यूशन हुई अगेंस्ट द ब्रिटेन, जो ब्रिटेन थे, जो ब्रिटिशर थे उनके अगेंस्ट हुई, और जिसको कम्युनिस्ट गवर्नमेंट इन चाइना, और जिसकी वजह से जो कम्युनिस्ट जो गवर्नमेंट थी वो इस्टेब्लिश हो गई, और इसको कम्युनिस्ट रिवोल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। ओनली इंडिया, एकमात्र इंडिया था जो इस चीज़ को सपोर्ट कर रहा था। Only India support the Chinese communist government. जो चाइनीज की जो कम्युनिस्ट जो गवर्नमेंट थी उसको सपोर्ट करने वाला एकमात्र देश था इंडिया। यहीं से आपका होमवर्क है, एक छोटा सा होमवर्क है कि केरला के अंदर जो कम्युनिस्ट जो पार्टी आई, केरला के अंदर जो कम्युनिस्ट जो पार्टी आई सीपीआई, उसको कितनी सीट मिली, जो सीट्स हैं वो आपको बतानी है कि कितनी सीट हैं वो मिली, ये आपको बताना है। Nehru felt strongly of for this neighbour, ये जो पड़ोसी था उसके प्रति नेहरू के जो मन में जो भाव थे वो काफ़ी ज़्यादा गहरे थे। कमिंग आउट क्यों थे? Coming out the shadow of western dominance, क्योंकि ये जो देश था वो वेस्टर्न डोमिनेंस के जो चुंगल हैं उनसे बाहर निकला था। वेस्टर्न जो डोमिनेंस है उससे ये बाहर निकला था। और हेल्प द न्यू गवर्नमेंट, और जो नेहरू थे या इंडियन जो गवर्नमेंट थी या इंडिया था उसने हेल्प की थी यहाँ पे जो कम्युनिस्ट जो गवर्नमेंट को बनने में काफ़ी हद तक मदद है वो की थी। सम लीडर्स वरीड, कुछ लीडर चिंता में भी थे, वरीड थे भाई। चिं-, वरीड का मतलब होता है चिंता में थे, काफ़ी ज़्यादा चिंता में थे कि चाइनीज अग्रेशन इन फ्यूचर, कि चाइना का जो अग्रेशन देखकर, जो, जो चाइनीज अग्रेशन है उसको देखकर काफ़ी ज़्यादा जो नेता थे, कुछ जो लीडर्स थे वो वरीड थे, चिंतित थे। जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल, जैसे कि जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे वो काफ़ी ज़्यादा वरीड थे, चिंतित थे। उस चिंता का जो कारण था वो क्या था आपका, कि चिंता का कुछ कारण थे, जैसे कि जो अग्रेशन, अग्रेशन है चाइना का वो लगातार बढ़ता जा रहा था।
ये चीज़ें। नेहरू वॉज, जो नेहरू थे वो संतुष्ट नहीं थे, नेहरू वॉज डिससेटिस्फाइड, जो नेहरू थे वो संतुष्ट नहीं थे यहाँ पे। आगे देखिए, बिकॉज देखो इसका भी कुछ ना कुछ कारण था पीछे, इसका भी एक कारण था कि India and Chinese relation are good, जो इंडिया के और चाइना के जो रिलेशन थे वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे, इसलिए जो नेहरू था वो संतुष्ट नहीं था। किसकी, किससे? सरदार वल्लभ भाई पटेल के इस विचार से। फॉर ए लॉन्ग टाइम, एक लंबे समय से चाइनीज़ बॉर्डर, चाइना के जो बॉर्डर है उसके ऊपर वो गारंटी, गारंटीड, गार्डेड का मतलब होता है कि जो खड़े होना, ठीक है ना, तैनात करना बाय पैरामिलिट्री, जो पैरामिलिट्री को जो तैनात है वो कर रखा था, नॉट द आर्मी, आर्मी को वहाँ पे खड़ा है वो नहीं कर रखा था। जब हमारे देश में कभी भी सिचुएशन बनती है लड़ाई झगड़े की, खासकर किसी पड़ोसी देश के साथ, तो हम आर्मी को वो करते हैं भाई, आर्मी को खड़ा कर देते हैं भाई। तो यहाँ पे जो पैरामिलिट्री है उसको खड़ा कर रखा था। In nineteen, in twenty nine April nineteen fifty four को एक समझौता हुआ, पंच, उस समझौते को बोला जाता है पंचशील एग्रीमेंट दोनों देशों के बीच में, या फिर उसको कहा जाता है five principles of peace. Peace के लिए पांच जो सिद्धांत हैं उनके ऊपर हैं वो एग्रीमेंट है वो हुआ। जैसे एक दूसरे की शांति व्यवस्था कायम करना, दूसरा है कि जो इंटरनल जो मैटर्स होते हैं उनके अंदर इंटरफेयर नहीं करना, तीसरा सोवरेनिटी का जो रिस्पेक्ट द सोवरेनिटी, जो सोवरेनिटी है उसकी क्या करना, रिस्पेक्ट करना। ये चीज़ें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं वो थी। किस किस के बीच में हुई काफ़ी बार पूछा जाता है, तो ये हुआ नेहरू के बीच में और उस समय जो चाइना के जो हेड थे चाउ उन लाई, इनके बीच में हुआ। और ये एक step in the direction of strong relation, एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन दोनों देशों के बीच में एक मजबूत रिलेशन के लिए एक जो स्टेप है वो उठाया गया था दोनों देशों के लिए। और इसके जैसे ही रिलेशन है वो थोड़े थोड़े स्ट्रॉन्ग होने स्टार्ट हुए, तो Indian and Chinese leader visited एक दूसरे ईच अदर कंट्रीज, जो चाइना के जो लीडर्स थे और इंडिया के जो लीडर्स थे वो एक दूसरे देशों में क्या करते थे, विजिट करते थे, यात्रा करते थे। विजिटेड का मतलब होता है यात्रा करना, इसका मतलब क्या होता है, यात्रा करना। और काफ़ी ज़्यादा जो लोग थे वो जो क्राउड था वो काफ़ी फ्रेंडली हो जाता था उनके साथ, और काफ़ी ज़्यादा जो भीड़ है वो, वो लगती थी। और यहाँ पे बताया गया है कि जो Nehru visit to China in October nineteen sixty, sorry nineteen fifty four को, अक्टूबर 1954 को जो नेहरू थे उन्होंने विजिट किया है कहाँ पे, चाइना में।
क्लियर हुआ इतना पॉइंट? ये आपको बताना था। अब हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे तिब्बत मैटर को, कि जो तिब्बत का जो मैटर था वो क्या था। उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ आया होगा। फिर भी यदि कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, और आने वाली जो वीडियो होंगी उनके अंदर आपके जो कमेंट है उनका जवाब दे दिया जाएगा, या आपका जो सॉल्यूशन है उसको बता दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि समझ आया होगा। जब तक के लिए thank you and thank you everyone बेटा।